दुनिया में आए दिन धार्मिक मानेताओं की आजीबों गरीब खबरे निकलती रहती हैं। इसको लेकर लोगों में तरा-तरा की प्रतिक्रियाएं देखने को मिलती है। कोई इसे अंद्विश्वास बताता है तो कोई इसे विज्ञान से जोडता है। मद्रदेश के शिपपुरी जिले में ऐसी ही एक घटना हुई तो लोग शद्धा भगती में डूब गए। जिले के पोरी नगर इलाके में सोमवार को एक पेड़ से अचानक जलधारा निकलनी शुरू हो गई। कुछ लोगों ने इसे देखा तुआ ने लोगों को बताया। देखते ही देखते वहां भीड उमड पड़ी। कई लोग इसे गंगा मा का अशिर्वास समझ कर जै हो गंगा मैया की बोल कर पूजा करने लगे। तमाम लोग इसका वीडियो बना कर सोशल मीडिया पर शेयर कर दिये। दूर दूर से लोग इसे देखने के लिए पहुचने लगे। अब हालत ये है कि लोग इस जलधारा को पेड से निकलती गंगा मान कर पूरे श्रद्धा भाव से पूजा अजचना कर रहे हैं। वो हाथ जोड़कर पूजा करने के बाद इसका जलपान कर रहा है। दूसरी तरफ कुछ लोगों का कहना है कि ये गंगा जल नहीं बलकि पेड के नीचे से कोई पाइप लाइन गई है। वो जड़ों के बढ़ने से टूट गई है और उसका पानी लीक होकर बाहर निकल रहा है। सोशल मीडिया पर उसको लेकर कई तरह के कमेंट भी आ रहे हैं। कुछ लोगों का कहना है कि सीवेज लाइन शती ग्रस्त होने से उसका गंदा पानी निकल रहा है। कहर अंदविश्वास का आत्म विश्वास हमेशा हाई होता है। ऐसे में कुछ भी हो सकता है। Bureau Report, चनसंदेश ताइम्स